Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। IBPS Clerk 2021 के लिए वैकेंसी आ गई है। आपने प्रिपरेशन शुरू कर दिया होगा, रजिस्ट्रेशन करा चुके होंगे या कराने वाले होंगे। वैकेंसी अभी 5800 के लिए है, लेकिन 11 बैंकों में से 7 ने रिपोर्ट किया है, 4 ने अभी रिपोर्ट नहीं किया है, यानी ये टोटल वैकेंसी 8000 तक जानी चाहिए। इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं कंप्लीट स्टडी प्लान। मैंने नाम दिया है 45 डेज प्लान। दरअसल ये फर्स्ट फेज है। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि प्री एग्जाम जो लगभग 45 डेज में होगा उसमें क्या स्ट्रैटेजी अपनाई जाए कि उसके 2 मंथ्स के बाद मेन एग्जाम होगा 31 अक्टूबर को, तो उसका पहला चरण अभी खत्म हो जाए। यानी अभी का प्रिपरेशन अलग और मेन का प्रिपरेशन अलग, ऐसे नहीं, तब तो न प्री में होगा न मेन में। मेन एग्जाम प्री के प्रिपरेशन को बूस्टअप करता है और प्री का प्रिपरेशन मेन के प्रिपरेशन को भी बूस्टअप करता है। इसलिए दोनों को, जो कि एक तरह से अन्योन्याश्रित हैं, कॉम्प्लीमेंट्री हैं, मदद करते हैं एक दूसरे को, एक साथ लेके चलना है। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं, आज के वीडियो में तो मैं कंप्लीट प्लान बताऊंगा। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये जो एग्जाम IBPS Clerk 2021 के लिए होने वाला है, इसके साथ एसबीआई क्लर्क का मेन भी अभी आपको देना है। प्री तो बस खत्म हो रहा है। IBPS RRB PO का प्री मेन देना है और IBPS RRB ऑफिस असिस्टेंट का। ये सभी एग्जाम एक पैटर्न के हैं, जबकि IBPS PO स्पेशली मेन और एसबीआई पीओ स्पेशली मेन ये अलग तरह का है। अच्छा है, अभी उसकी चर्चा नहीं हो रही है, उसकी वैकेंसी आएगी। अभी तो इस वैकेंसी के बारे में सोचना है। और एक प्रिपरेशन है, एक जैसा है, न सिर्फ इन एग्जाम्स में एक जैसा है बल्कि इसके प्री और मेन का पैटर्न भी लगभग एक, एक जैसा है। तो आइए हम लोग बात करें, करें एक एक करके सिलसिलेवार। आइए, सबसे पहली बात है कि जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो दूसरे एग्ज़ाम के साथ में क्या डिफरेंसेस हैं वो देखना है, और बिगिनर और एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स में क्या डिफरेंस है ये भी देखना है। तो दूसरे एग्ज़ाम के बारे में तो मैंने चर्चा कर ली। जो बिगिनर हैं और एक्सपीरियंस्ड स्टूडेंट्स हैं, एक्सपीरियंस्ड स्टूडेंट जो किन्हीं कारणों से कुछ मार्क्स से मिस करते आए हैं एग्ज़ाम को, इस बार उनको सिलेक्शन चाहिए, उनको टॉप रैंक में आने के बारे में सोचना है, इसलिए उनके पढ़ने का स्ट्रैटेजी का तरीका थोड़ा अलग होगा। और जो बिगिनर्स हैं उनको क्वालिफाई करना है, उनको रैंक नहीं सोचना है। प्री एग्जाम में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, टॉप करें तो, लास्ट रैंकर हो तो, वो तो जस्ट मेन देने के लिए परमिशन है एक तरह से। इसलिए बिगिनर सोचेंगे क्या करें, कैसे प्रिपरेशन करें कि बस मेरा हो जाए। और जो एक्सपीरियंस्ड हैं, छः महीने साल भर से पढ़ रहे हैं, किन्हीं किन्हीं का डेढ़ दो साल भी हो गया है, उनको तो हर हालत में सक्सेस चाहिए। लेकिन कुछ बातें हैं जो सक्सेस को तय करती हैं। बैलेंस्ड अप्रोच, भटकना नहीं, जो भी करना उसके बारे में इस नज़रिए से सोचना कि मुझे पसंद आ रहा है कि नहीं, मेरे पढ़ने का तरीका मुझे अच्छा लग रहा है कि नहीं। यही सबसे बड़ा क्राइटेरिया है कि आपका, आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं या नहीं। तो ये मैं चर्चा कर चुका, ठीक है, इसमें तालमेल के बारे में। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि नहीं ये ज़िंदगी का पहला एग्ज़ाम है और नहीं आखिरी। ज़िंदगी बहुत बड़ी है, अनमोल है। एग्ज़ाम्स, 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 परीक्षा, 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 उनसे क्या डरना। बी ऑप्टिमिस्टिक, हम अच्छा करेंगे इस सोच के साथ। पॉजिटिव एटीट्यूड, जब हम सही काम करेंगे तो हमें सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा। क्या नहीं आता है, ठीक है, ठीक करेंगे, लेकिन उससे वरीड नहीं होंगे। पढ़ने से क्या हासिल हो रहा वो मायने रखता है, कहाँ दिक्कत आ रही है दूर करेंगे, इस दृष्टि से इंपॉर्टेंस है। लेकिन हतोत्साहित होने की, डिमोरलाइज होने की जरूरत नहीं। राइट अप्रोच, इसका बड़ा मायने है। आपको जगह जगह गाइड करने वाले मिलेंगे, लेकिन कोई रटने के लिए बोले ना, याद कर लो, वो सही प्लेटफॉर्म नहीं है। याद करवाना प्लेटफॉर्म नहीं है। मैं तो कहता हूं आइए ना, याद होता तो ठीक, मैं याद कराऊंगा क्लास में पंद्रह मिनट के अंदर। और मैं क्लास में याद कराता हूं, याद कराता हूं मतलब बात करता हूं, कब याद हो जाता है पता तक नहीं चलता। याद करने का नाम मैथमेटिक्स नहीं है, याद करने का नाम प्रिपरेशन नहीं है, समझना है। कॉन्सेप्ट ही काम आता है, स्पेशली मेन एग्जाम में और प्री में भी। शायद जितनी बातें मैंने कही कई लोगों को समझ में नहीं आई होंगी, तो मैं बताता हूं। जितना बड़ा डंडा उतना बड़ा गड्ढा। डंडे को तोड़ के गड्ढे में डाल दो। What will be the height? That is average. जिसने इसको समझ लिया एवरेज चैप्टर में क्या प्रॉब्लम है, दिया ही तो बस ऐसे ही हो जाएगा। Percentage, how 99%, how 67% of 48, how 37% of 111, how. जिसको अप्रोच आता है हवा में होता है। रटेंगे कितना, रटा थोड़े जाता है। साढ़े बारह परसेंट का फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होता है, 25% का क्या होता है, वन बाई फोर, हाफ होता है one by eight. Sixty six and two by three percent का परसेंट वैल्यू क्या होता है, thirty three and one by three percent का तो जानते हैं, वन थर्ड तो डबल होगा ना two third. Natural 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 way में चीजें आनी चाहिए। राइट अप्रोच का मतलब है कि कंसेप्ट जिसका एप्लीकेशन नजर आए, पेन पेपर की कम से कम जरूरत हो, that is right approach. Exact course, भाई आपको पढ़ना वो है जो एग्जाम डिमांड करता है, बेवजह के क्वेश्चन नहीं। लिखा हुआ तो कोर्स के बारे में कहीं नहीं है, बस एग्जाम का नाम लिख दिया गया, न्यूमेरिकल एबिलिटी या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या टेस्ट ऑफ रीजनिंग एबिलिटी। उसमें क्या आप समझिए, पहले तो दिया रहता था, अब तो दिया भी नहीं जाता। पर एग्जाम में जो आज तक आते रहे हैं that is the course. Exam के डेटा एक दूसरे के लिए बने होते हैं, एग्जाम के क्वेश्चंस खूबसूरत होते हैं। ये मेरे स्टेटमेंट्स हैं, मेरे स्टूडेंट्स को मजा आता है सुन करके।
वाहियात डेटा, वाहियात क्वेश्चन पेपर सब डिमोरलाइज करते हैं। एग्जाम, एग्जाम बोर्ड हमारा दुश्मन थोड़े है, वो हमें टेस्ट करने के लिए है कि भाई मुझे कितना आता है, अच्छे से आता है कि नहीं। तो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, अच्छे अच्छे डेटा दे करके मुझे टेस्ट करेगा, परेशान थोड़े करेगा। तो वाहियात चीज़ों से डरें। अप्रोप्रिएट मेथड, मेथड ऑफ सॉल्यूशन का वही मायने था। ऑनलाइन टेस्ट, भाई मैं कितना विरोध करूं, ये मार्केट है कि आपको ऑनलाइन टेस्ट छोड़ने ही नहीं देता। भाई मैं ऑनलाइन टेस्ट का विरोध वैसे नहीं करता हूं, मैं कहता हूं पढ़ने के बाद जांच लीजिए, ऑनलाइन ऑफलाइन जो मन में आए, कितना पढ़े, एक दो टेस्ट दे दीजिए कि भाई वहां पर एग्जाम देंगे तो उसके पहले एक बार देख लेते हैं कि वहां का प्रेशर हैंडल करने में क्या दिक्कत होगी। तो ये टेस्ट करने के लिए ना होता है। इंप्रूव करने का तरीका चैप्टर वाइज टेस्ट है, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो। मैं टेस्ट का विरोध नहीं करता, ऑनलाइन टेस्ट लिमिटेड, आप उस पर राज करें, वो आप पर राज ना करे, इसलिए उसको अवॉइड कीजिए। पर चैप्टर वाइज टेस्ट तो अमृत है। आप प्रॉब्लम बेस्ड ऑन एजेस के 10 टेस्ट दे दीजिए, कमांड हो जाए। पढ़ने के बाद भाई एप्लीकेशन आना चाहिए, कॉन्सेप्ट आना चाहिए, उसके बाद टेस्ट से तो मजा ही मजा है। चैप्टर पर कमांड ही हो जाएगा। उसी चैप्टर, वही एप्लीकेशन, वही थॉट, बार बार अलग अलग कंडीशन में अलग अलग क्वेश्चंस, रियल में बेनिफिट है। Online but chapter wise test, ठीक है। प्री और मेन दोनों के लिए मैं बात करता हूं। वेलकम स्टूडेंट्स, पहाड़े को रटने की आवश्यकता नहीं और फॉर्मूले के भूल जाने का डर नहीं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ऑब्जेक्टिव मैथमेटिक्स को पढ़ाने का मेरा अपना ही अंदाज रहा है। पिछले 25 वर्षों के टीचिंग कैरियर में हजारों स्टूडेंट्स को मिली सफलता ने इसे सही साबित किया है। 20 जुलाई 2021 से शुरू हो रहा है मेरा लाइव कोर्स SBI PO 2021 के लिए complete course of quantitative aptitude for SBI PO pre plus main, जिसके साथ पहले 500 स्टूडेंट्स को 2 कोर्स फ्री मिल रहे हैं। अनिल रोहिल्ला सर का इंग्लिश तथा रोहित सर का रीजनिंग लाइव कोर्स पूरी तरह फ्री। इसके लिए आप डाउनलोड करें ऐप amar sir math dikhta hai।
जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश का प्रिपरेशन एक पैटर्न पर है। आपको लगेगा दोनों तो दो सब्जेक्ट हैं, अलग अलग हैं। हाँ हैं। प्री में जनरल अवेयरनेस नहीं है, इंग्लिश तो है, लेकिन ये दोनों प्रैक्टिस की चीज़ है, डेली की चीज़ है। रोज आप जनरल अवेयरनेस पढ़ते रहें, नेचुरल लगेगा, आराम से हो जाएगा। इंग्लिश भी रोज पढ़ने का है, रोज एक एक घंटे पढ़िए, ज़्यादा नहीं। मैं 45 डेज स्ट्रेटजी पर बात करने जा रहा हूं, तो इन 45 डेज में इंग्लिश जनरल पढ़िए, प्री को ध्यान में रख के, ध्यान से सुनिए। इन 45 डेज में इंग्लिश में ओनली प्री को ध्यान में रख के और इंग्लिश के नॉलेज को आगे बढ़ाते हुए, वोकेबुलरी को बढ़ाते हुए, ग्रामर स्ट्रॉन्ग करते हुए, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इसको डेवलप करते हुए आगे बढ़ें। क्या अचीव होता है वो ना देखें, रोज अचीव हो रहा है वो देखें। 45 डेज में जो भी आया आपकी पूंजी है, ये बेस बनेगा मेन एग्जाम के लिए, और प्री तो आपको क्वालिफाई करा ही देगा। जनरल अवेयरनेस ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ते ही नहीं है, मेन में हो गए क्योंकि जनरल अवेयरनेस ही पढ़ते रह जाएंगे, मार्क्स भी नहीं आएगा और मैथ भी गया, रीजनिंग भी गया, टाइम ही वेस्ट हो जाएगा, मानसिक अशांति अलग। लेकिन जो जनरल अवेयरनेस शुरू से पढ़ेंगे वो 45 डेज में अच्छा खासा जनरल अवेयरनेस तैयार होगा। ये 45 और प्लस 2 मंथ्स, सोचिए 100 या 105 डेज में कितना अच्छा प्रिपरेशन हो सकता है। मैथमेटिक्स में क्वेश्चन टफ आया, दिक्कत हुई, रीजनिंग में थोड़ा मुश्किल हुआ, पजल तो बना ही नहीं, ये सब रोज मैं सुनता हूँ। लेकिन करंट अफेयर्स में अगर आपने पढ़ा है तो आप आसानी से मार्क्स ला सकते हैं जनरल अवेयरनेस, फाइनेंशियल अवेयरनेस इसमें, और ये दूसरों से आपको आगे लेके चला जाएगा। बड़ा आसानी से पास करेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ऐसा कैसे हुआ कि एक बार में बिना टेंशन के पास हो गए। दस हजार से ज़्यादा स्टूडेंट सक्सेस पाए हैं मेरे कौन सा कंडीशन नहीं है जिसमें स्टूडेंट को सक्सेस न मिला हो। अमीर, गरीब, पढ़ा लिखा, अनपढ़, पैसा है, गरीब है, मैरिड है, अनमैरिड है, कोई फर्क नहीं पड़ता। स्त्री हैं, पुरुष हैं, हर किसी को सक्सेस मिला है। इसलिए इन सारी चीज़ों को छोड़ दें, ऑब्स्टेकल्स के बारे में नहीं सोचना है, सोचना है अपनी मेहनत करने की क्षमता। ये सबसे ऊपर है और ये आपको विजय दिलाएगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश ये सतत प्रक्रिया है, कंटिन्यूअस चलने वाला प्रोसेस है। इसको चलाते रहना स्ट्रैटेजी का बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। रीजनिंग और क्वांट एंड डीआई दोनों में मैं कहूँगा, क्वांट एंड डीआई मैंने लिखा है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और डीआई अलग से नहीं लिखा हुआ कोर्स में, लेकिन डीआई तो उसका इंपॉर्टेंट पार्ट है। बिना बोले ही उसमें कैसलेट से लेके सब कुछ आता है। तो डीआई एंड एनालिसिस, डीआई दोनों है, इन दोनों का पैटर्न एक जैसा है। मेन के चीज़ों को ध्यान में रखते हुए प्री को सामने रख के प्रिपरेशन करना, 45 डेज प्लस 60 डेज, इस पूरे 105 डेज में फर्स्ट 45 डेज में पहला चरण, फर्स्ट फेज कंप्लीट करना, देन सेकंड फेज। इससे आपको 100 डेज प्लस के लिए योजना बनाने का मौका मिलता है, जिस पर मैं बात कर रहा हूं। जो जिस तरह से पढ़ते हैं, मैं कहीं डिस्टर्ब नहीं कर रहा। कोई किसी कोचिंग में पढ़ते होंगे, कोई पेड में, कोई फ्री में, कोई खुद पढ़ते होंगे, कोई ट्यूशन ऑफलाइन भी पढ़ते होंगे। मेरा कहना है जहां पढ़ना है पढ़िए, बस ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए कि रटना पड़ेगा, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, नेचुरल वे में। आप रीजनिंग में पजल डर लगता है तो पजल में इजी पजल और easy type sitting arrangement, arrangement in a line और सर्कुलर, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, इस पर कमांड हासिल करें। ब्लड रिलेशन में दिक्कत होती है तो इसको थोड़ा बाद में करेंगे, ओके, थोड़ा बाद में करेंगे, नहीं होगा तो मेन में करेंगे, प्री में मिस होगा तो कोई बात नहीं, एक सेट मिस होगा, 5 क्वेश्चन मिस होगा, हो सकता है एग्जाम आते आते वो भी कर लें। तो ये मेरा कहना है, और बाकी सारा सेक्शन कर लें, बहुत आसानी से रीजनिंग होगा। प्रॉब्लम थोड़ा क्वांट एंड डीआई इसी में आता है ज़्यादातर स्टूडेंट को।
उसके लिए मैं ये कहता हूँ कि IBPS clerk pre plus main, SBI pre तो हो गया क्लर्क का main, IBPS RRB PO pre plus main और IBPS RRB office assistant pre plus main, एकदम एक स्ट्रेटजी है, एक पढ़ाई है, कोई अंतर नहीं है। एग्जाम पैटर्न, क्वेश्चन डेप्थ, कोई अंतर नहीं है। नंबर ऑफ क्वेश्चन में थोड़ा इधर उधर है, कहीं कट ऑफ है, कहीं नहीं है, ये सब है बस, पढ़ने के ख्याल से कोई डिफरेंस नहीं है। तो उसमें क्वांट डीआई में आप बेसिक्स कुछ चैप्टर हैं, बात करता हूं। जैसे आप एजेज उठाते हैं तो एजेज उठाइए, प्रॉब्लम बेस्ड ऑन एजेस, उसका पूरा कंसेप्ट क्लियर कीजिए और प्री प्लस मेन पूरा पढ़ जाइए इन 45 डेज में। पूरा क्वांट पढ़ लेना है 45 डेज में, हो जाएगा। कंसेप्ट, एप्लीकेशन कुछ हद तक डेप्थ में। DI, Caselet, data sufficiency and quantity 1, quantity 2, ये वाला जो सेक्शन है इसको आप थोड़ा पढ़िए, दो भाग में बांटिए, प्री में भी आएगा, मेन में भी आएगा। उस फर्स्ट पार्ट में ये चैप्टर्स, उसका कंसेप्ट और एप्लीकेशन हल्के क्वेश्चन बस, और सेकंड पार्ट प्री के बाद। कोई भी आपके सक्सेस को रोक नहीं सकता। हाँ, रोक सकता है अगर बेवजह का ऑनलाइन टेस्ट देने लगे तो, क्योंकि जो मैं कह रहा हूं उसको पढ़ना, उसमें अपने को डिवोट कर देना एक चैलेंज है। मैं फ्रेश स्टूडेंट के बारे में बात कर रहा हूं, जो शुरुआत कर रहा है उसके लिए समय बहुत कीमती है, इधर उधर वेस्ट नहीं करना है। इस वे में पढ़ेंगे तो सक्सेस मिलेगा। यूट्यूब पर 2000 से ज़्यादा वीडियो है मेरे, रोज मैं फ्री लाइव क्लासेस लेता हूँ। amar sir math दिखता है ऐप पर पेड बैचेस चलते हैं, कहीं भी आप जुड़े हुए हैं, पैसा है नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता। गांव में रहते हैं, शहर में रहते हैं, गर्ल हैं बॉय हैं, घर में रहते हैं घर से बाहर रहते हैं, डजेंट मैटर। किन्हीं भी स्थितियों में रहे, हिंदी मीडियम में पढ़े, इंग्लिश मीडियम में पढ़े, डजेंट मैटर। हर स्टूडेंट जो राइट अप्रोच के साथ कंसंट्रेट कर जाएगा विनर है। कोई फर्क नहीं पड़ता महंगे निजी इंग्लिश स्कूलों में नहीं पढ़े हैं, क्या फर्क पड़ता है। आज विनर कौन हुआ, सक्सेस किसे मिला।
अब थोड़ा मैं मैथ्स सेक्शन पर, क्वांट डीआई पर डिटेल में बात करता हूँ। उसके लिए पैटर्न आप देख लीजिए पढ़ने के ख्याल से। तो मैं क्वांट के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जिसका नाम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मेन में है और प्री मेन न्यूमेरिकल एबिलिटी है। ठीक है, इस पैटर्न से आप परिचित हैं। तो मैंने अप्रोच तो बता दिया प्री और मेन के लिए। कुछ चैप्टर बेसिक है, फंडामेंटल है, बेसिक एंड फंडामेंटल। आप देखिए, बेसिक कैलकुलेशन सिंप्लीफिकेशन का आधार है। परसेंटेज और बेसिक कैलकुलेशन के बिना सिंप्लीफिकेशन एंड अप्रॉक्स नहीं होंगे, जिनसे आपको करीब करीब 15 क्वेश्चंस आएंगे प्री में और 10 क्वेश्चंस मेन में, या मान लीजिए 5 क्वेश्चन हर ही करेगा। नंबर सीरीज को मैंने यहाँ नहीं रखा क्योंकि नंबर सीरीज तो आप पढ़ेंगे ही, प्री में भी आएगा मेन में भी आएगा। एवरेज एक ऐसा चैप्टर है और मेथड ऑफ एलिगेशन जिसका एप्लीकेशन बहुत ज़बरदस्त है। डायरेक्ट क्वेश्चन परसेंटेज से भी आएंगे, एवरेज से भी और एलिगेशन से भी, लेकिन इनडायरेक्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होंगे। डायरेक्ट तो वन वन क्वेश्चन होगा, पूरा का पूरा data interpretation method of alligation पर आ सकता है। 5 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन, पूरा का पूरा 2-3 सेट, और हर सेट में 2-2 3-3 क्वेश्चन ऐसा होगा जिसमें एवरेज के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल होगा। क्वेश्चन में कहेगा एवरेज निकालिए, नहीं निकालेंगे क्योंकि एवरेज कहता है नहीं नहीं अभी दोस्ती नहीं। क्वेश्चन में एवरेज का कहीं नाम भी नहीं है, मैं एवरेज निकालूंगा क्योंकि मुझे मेरा दोस्त नजर आ रहा है, यहीं पर है हेल्प करने के लिए। ये है एवरेज। मैंने इन्हें फंडामेंटल कहा है, बेसिक चैप्टर्स कहा है। इन पर कमांड जितना ज़्यादा होगा आपके पास करने की संभावना उतनी ज़्यादा होगी। डिफरेंट चैप्टर्स जो आपको पढ़ने हैं, इसमें ये मत पूछिए कि कौन वाला पढ़ें कौन वाला ना पढ़ें। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि mensuration, permutation, combination and probability, इसको लोग छोड़ देते हैं। प्लीज़ मत छोड़िए। ये ऐसे चैप्टर हैं जो ज़्यादातर स्टूडेंट नहीं बनाते, इसलिए जो बनाता है वो विनर है। ऐसा भी नहीं है कि मुश्किल है, बहुत टेढ़ा क्वेश्चन भी नहीं आता, समय भी नहीं लगता, जिसको आता है बस आता है, तुरंत बनता है। इसलिए इसको छोड़ देने का मतलब अपने चांसेस को कम करना है। इसको बना लेने का मतलब one step, one step more toward success.
चैप्टर्स मैंने लिखे क्योंकि प्री में भी आएंगे, मेन में भी आएंगे, लेकिन मेरा जोर इस बात पर है मेन एग्जाम के क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पर। मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम जिसके बारे में मैंने कहा कि आप इन 45 डेज के फर्स्ट पेज में ज़्यादातर सेक्शन कर लेंगे और हो जाएगा। मैं तो रोज़ कराता हूँ, लाइव क्लास रोज़ कराता हूँ, स्पेशल लाइव क्लास भी शुरू करूँगा IBPS clerk के लिए, इसलिए आराम से होगा। डेटा इंटरप्रिटेशन ये डेप्थ में आएगा। इसमें हुआ ये है कि पहले आसान आता था और थोड़ा टफ क्वेश्चन मेन में एसबीआई पीओ और IBPS पीओ में आता था। अभी क्या हुआ, जो मेन में IBPS पीओ और एसबीआई पीओ में आता था वो अब क्लर्क में आने लगा है, और वहां पर डायरेक्ट एप्लीकेशन के मॉडरेट क्वेश्चन के जगह पर एनालिसिस आने लगे, नए तरह का एनालिसिस। एक ही क्वेश्चन में डीआई भी है, क्वांटिटी 1, क्वांटिटी 2, क्वांटिटी 3 तक है, उसी में डेटा सफिशिएंसी भी है और डेटा एनालिसिस भी है। मतलब थोड़ा और एनालिटिकल होकर के दूसरे शेप में चला गया है। और उसके जो मेन के क्वेश्चंस हुआ करते थे IBPS पीओ मेन के और एसबीआई पीओ मेन के पिछले 2-3 साल पहले तक, वो पैटर्न अब हो गया है एसबीआई क्लर्क मेन का, IBPS clerk मेन का और IBPS आरआरबी पीओ मेन का, IBPS आरआरबी ऑफिस असिस्टेंट मेन का। ये मूल बात है जिसको समझना चाहिए हर स्टूडेंट को। डेटा सफिशिएंसी ऐसा है कि पूरा कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर पता चलता है सब कुछ आके भी गलत हो सकता है और बिना पेन पेपर चलाए भी आंसर हो सकता है। तो स्टूडेंट को कितना डेप्थ है सफिशिएंसी में पता चलता है। क्वांटिटी, क्वांटिटी, क्वांटिटी 1 और क्वांटिटी 2 भी वैसा ही है, एक तरह से कंसेप्ट जानने का एक नया तरीका है जिसमें चैप्टर के क्वेश्चंस ही आते हैं। Number series generally wrong number series आता है मेन एग्जाम में और थोड़ा डेप्थ का होता है, पर आसानी से आप मेरे स्लोप मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज आता है, आएगा भी IBPS clerk में, हो सकता है कि कभी ना आए अगर दूसरे पर जोर दिया गया तो, क्योंकि पैटर्न में हर साल कुछ न कुछ बदलाव होता रहता है। और डेटा इनइक्वालिटी जिसको एक तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी कहते हैं वो भी है। तो ये क्लियर समझ गए।
मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरे इस 45 डेज के प्लान में जिसके साथ स्टडी जुड़ा हुआ है, यूट्यूब पर रोज़ मैं मेन एग्जाम के लिए सुबह में पोस्ट करूंगा और प्री एग्जाम के लिए शाम में लाइव लूंगा। आपको तो चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं, मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ। जहाँ भी पढ़ने से संबंधित दिक्कतें आएंगी, विजन प्लानिंग के ऐसे वीडियोज लेकर के सामने आऊँगा और जहाँ भी चैप्टर में आपको प्रॉब्लम नज़र आएगा आप कमेंट करेंगे, मैं तुरंत अगले सेशन में उसको रख दूंगा। All the best.